Hey, hi friends, welcome to Yadnya Investment Academy. So आज हम Yes Bank का एक फाइव पॉइंट एनालिसिस करने वाले हैं। एक प्रेजेंटेशन पहले शेयर करता हूं आप लोगों के साथ, you will get a very good idea. एक डिटेल्ड एनालिसिस हम Yes Bank का आज करने वाले हैं। So Yes Bank long way to recover, ये टाइटल uh, रहेगा आज के प्रेजेंटेशन का। सो फाइव पॉइंट एनालिसिस क्या क्या होगा। फर्स्ट, Yes Bank का Reconstruction के बारे में बात करेंगे। Then uh, दूसरा पॉइंट होगा ensuring Uh, the effective risk management framework. Third would be balance sheet, uh, advances और डिपॉजिट्स की भी बात करेंगे, की Ratios की भी बात करेंगे, and last but not the least और the most important, asset quality risk क्या है कंपनी में अभी भी, इसके बारे में भी यहाँ पे हम बात करने वाले हैं दोस्तों। सो, ये हुआ था मार्च 2020 में, seventeenth of March 2020, very difficult time for Yes Bank, bank मतलब account holders and investors also. So सारे बैंक्स आ गए या फिर आरबीआई ने सारे बैंक्स को बुला ही लिया और Yes Bank को बचा ही लिया। Sir ten thousand crore rupees infuse किए गए by eight banks. SBI was a leader, six thousand crore rupees डाले और बाकी नंबर्स आप लोगों के सामने यहाँ पे नजर आ रहे। दो, उसके बाद Kotak Mahindra bank, Federal Bank and I think IDFC First Bank, इन्होंने Uh, कुछ portion, I think 25% of the portion निकाल लिया उस कैपिटल में से, मार्केट में they were free to withdraw the money, तो उसके हिसाब से शेयर होल्डिंग पैटर्न भी चेंज हो गया। But this particular pattern was as of thirty first of March 2020, जब सारे बैंक्स आए और उन्होंने मिलके Yes Bank को बचा लिया बाय इन्फ्यूजिंग 10,000 करोड़ रुपीस। क्यों इन्फ्यूज किया, इसके बारे में भी इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। This is the new management of Yes Bank. So Mister Prashant Kumar, former CFO of State Bank of India, appointed by RBI, is the current MD and chairman. Additional directors जो आरबीआई ने ही अपॉइंट किए हैं, अनंत गोपालकृष्णन जी को आप टीवी पे बहुत बार देखते होंगे। नॉमिनी डायरेक्टर्स जो है वो एसबीआई ने अपॉइंट किए हैं and three non executive directors government of India ने यहाँ पे अपॉइंट किए हैं Yes Bank के लिए। तो एक बहुत ही बढ़िया बोर्ड यहाँ पे कंस्ट्रक्ट हो चुका है Yes Bank के लिए and I think they are delivering also very well. Now capital infusion जो हुआ था मार्च 2020 में, 10,000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज किए गए थे by major investor banks. Then एक एफपीओ आया था 15,000 करोड़ का एफपीओ प्लान तो किया था इन जुलाई 2020, बट एक्चुअली सिर्फ 95% of the FPO was subscribed. So total money raised at around 12 rupees per share, around 14,267 crore rupees. तो जिसने भी इसमें इन्फ्यूज किया होगा पैसा एफपीओ के through, so they are currently profitable. But we need to remember almost सारे बैंक्स इस पर्टिकुलर वो जुलाई में अगर आप इन्वेस्ट करते तो वहां से 30-30 40-40% जो अच्छे बैंक है वो ऊपर है। तो वहां पे बहुत सारा डिबेट होता है, लोग बोलते हैं कि सर हमने तो प्रॉफिट कमाया है Yes Bank में, but we need to look at the other segments also, market overall कैसे परफॉर्म कर रहा है। तो इसीलिए मैक्सिमम लोग इसमें जो इन्वेस्ट हुए, जो जिन लोगों ने इन्वेस्ट किया, I think they were the existing share holders और स्पेसिफिकली रिटेल साइड में बहुत ज्यादा पार्टिसिपेशन यहाँ पे होता हुआ नजर आता है। सो uh, रीजन आप लोगों को पता है, एवरेजिंग, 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 जो एक बहुत ही डिजास्ट्रस Invesment स्ट्रेटेजी हो सकती है इन्वेस्टर्स के लिए। Nothing against Yes Bank, but as an Invesment option strategy मुझे हमेशा वो गलत लगती है। सो नाउ अब क्या है, अब फंड रेजिंग का एक प्रपोजल बोर्ड मीटिंग में फाइनल हुआ है जैन 2021 में। सो ये इधर इक्विटी रेज कर सकते हैं या फिर डेट रेज कर सकते हैं दस हजार करोड़ रुपए इन वन और मोर ट्रांचेस। अब डिपेंड करता है मार्केट इसको कैसे लेता है और कैसे Invesment आते हैं, कैसे आ सकता है, क्यूआईपी आ सकता है, राइट्स इश्यू आ सकता है, या फिर ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट से पैसा उठाया जा सकता है, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट से भी उठाया जा सकता है, या फिर foreign currency convertible bonds issue किए जा सकते हैं। I really doubt invest होगा नहीं होगा, कौन करेगा उसमें, या फिर फर्दर पब्लिक ऑफरिंग यानी कि और एक एफपीओ भी बैंक ला सकता है, या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ these things भी आ सकता है। सो लेट्स सी कि कब ये प्लान फाइनल होगा और सारी चीजें सामने आएँगी। Now this is the most important point I feel, ensuring effective risk management framework. अब यहाँ पे उन्होंने दो चीजें अलग-अलग कर दिया, रिस्क एंड बिजनेस। तो ये जो एमडी एंड सीईओ है उनको सिर्फ बिजनेस लाना है, और बिजनेस क्या लाना है, लायबिलिटी फ्रेंचाइज स्ट्रांग मतलब बिल्ड करनी है, मतलब नए अकाउंट ओपन करने हैं, करंट अकाउंट के, सेविंग्स अकाउंट के, टर्म डिपॉजिट्स में पैसे लाने, that is the job of the business या फिर एमडी एंड सीईओ। और रिस्क जो है वो credit quality checks in new loan disbursals, और ये कौन लेगा, head of risk and compliance होगा, he will take that call. And ये पर्टिकुलर पोजीशन जो है वो डायरेक्टली बोर्ड को रिपोर्ट करेगी। नॉर्मली कैसा होता है कि यहाँ पे रिस्क uh, जो भी हेड है, I think he reports to MD and CEO, but this time it is not going to happen. ये उन्होंने बोला भाई बिजनेस वाला बिजनेस करेगा, रिस्क वाला रिस्क मैनेजमेंट करेगा, और रिस्क मैनेजमेंट वाला बोर्ड को रिपोर्ट करेगा, ताकि और ज्यादा स्लिपेजेस वगैरह नहीं चाहिए, नए प्रॉब्लम्स खड़े नहीं होने चाहिए येस बैंक के लिए। That is the main objective currently Yes Bank is having. अगर Balance Sheet की समरी हम यहाँ पे देखते हैं तो Q three F Y twenty के हिसाब से यहाँ पे ग्यारह परसेंट से आ, ये Balance Sheet नीचे आई है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर हम बात करेंगे Q two F Y twenty one to Q three F Y twenty one, तो अराउंड फोर परसेंट का यहाँ पे Balance Sheet में ग्रोथ नजर आता है। टोटल एडवांसेस यानी कि लोन्स की अगर हम बात करते हैं तो 1.7 लाख करोड़ रुपीस का टोटल लोन बुक है। लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में 1.86 लाख करोड़ रुपीस था, यानी कि 9% यहाँ पे फॉल हुआ है, but quarter on quarter this particular number is up by 2% from 1.67 lakh crore rupees to 1.7 lakh crore rupees. अब टोटल डिपॉजिट्स की अगर हम बात करते हैं, year on year the deposits are down by 12%, but quarter on quarter the deposits are up by 8%। तो यहाँ पे 1.46 लाख करोड़ रुपीस के डिपॉजिट्स बैंक के पास है। ये आपने शायद पहली बार देखा होगा कि डिपॉजिट का ये जो नंबर है ये एडवांसेस के नंबर से कम है, and that's what the following diagram showing to us कि बैलेंस ओवरऑल नॉर्मली uh, जो डिपॉजिट्स होते हैं वो ज्यादा होते हैं सारे बैंक्स के, क्योंकि उनको बाकी रेगुलेटरी नॉर्म्स भी फॉलो करने होते हैं एंड then वो लोन्स देते हैं। सो अराउंड 70-80% ऑफ द बुक वो दी जाती है लोन में और बचा हुआ पैसा रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स में पार्क होता है, government securities and all the these. But यहाँ पे this is a unique case and that's why RBI intervened and all these banks came for the rescue of Yes Bank. तो ये जो स्टोरी है एवरीबॉडी नोज that कि क्यों सबको आना पड़ा यहाँ पे। So credit to deposit ratio, so you can just imagine 163% का क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो, मतलब आपके पास 100 रुपए के डिपॉजिट है और आपने 163 रुपीज के लोन्स दिए हुए हैं। So this is, this was a unique situation. तो पहले इनको क्या करना है, ये जो नंबर है वो नीचे नीचे लाना है। So that is a good thing the bank is doing. So currently दिसंबर दो हजार छब-, दो हजार बीस में ये 116% पे आ चुका है credit to deposit ratio. So this is a positive sign and this number should go down and down and it should rest at 75-80%। So then वो रिस्क सारे खत्म हो जाएँगे ऐसा लगेगा। दो, अ, हम मतलब ये क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बात कर रहा हूं। अब लिक्विडिटी कवरेज रेशियो यानी कि नेक्स्ट 30 दिन में जो भी कैश आउटफ्लोज होंगे बैंक की तरफ से वो रेशियो कितना है, तो दैट इज एट 112, 11.2%। आरबीआई का जो रिक्वायरमेंट है वो 90% है एज ऑफ मार्च 2021 एंड अप्रैल में, अ, 100% तक होना चाहिए। तो आई थिंक वहां पे बैंक ऑलरेडी पहुंच चुका है, मतलब नेक्स्ट 30 डेज के जो भी आउटफ्लोज हो सकते हैं बैंक की तरफ से, सो वो लिक्विडिटी बैंक के पास है। एंड, अ, जो अगर ये, अ, मतलब एवरेज है, एवरेज पूरे क्वार्टर का एवरेज है 111.2% का, बट अगर लास्ट एंड ऑफ, अ, दिसंबर 2020 अगर हम देखते हैं so it was at 120%। It means the liquidity coverage ratio is well, uh, poised. अभी उसमें एटलीस्ट शॉर्ट टर्म के लिए तो कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा है। Now advances and, uh, deposit mix की बात करते हैं। So the pain problem is this, 52% of the loans are still corporate loans और इसमें एनपीएस भी क्रिएट हो सकते हैं। 28% is only with retail, uh, 12% is with, uh, micro, uh, and, uh, small and micro enterprises and 8% medium enterprises. तो यहाँ पर रिस्क है बैंक में अभी भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि जो लीस्ट रिस्क वाला ऑप्शन होता है वो ये रिटेल लोन्स होते हैं और वो सबसे कम है, अ, क्योंकि मैं small and medium enterprises, micro enterprises, corporate वो एक ही तरीके से मानूँगा, बिकॉज, अ, जो पेंडेमिक ने हैवॉक क्रिएट किया है उसका इंपैक्ट ये तीनों सेक्टर्स पे होगा। रिटेल इज वन सेक्टर कि जहाँ पे ये सबसे कम होगा रिटेल लोन्स जो दिए जाते हैं। अब, अ, डिपॉजिट्स की मिक्स की अगर हम बात करते हैं सो 26% are only CASA deposits and term deposits are 74%। और ये भी हमें समझना होगा the way we are able to look at the scenario, how they have built the business. Uh, so मुझे लगता है यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट जो है वो एस बी आई ने यहाँ पे किया है बैंक को। That's what I feel. Otherwise इतने डिपॉजिट की ग्रोथ जो बैंक को जरूरी थी uh, वो विदाउट एसबीआई सपोर्ट मुझे नहीं लगता कि आ सकता है। तो यहाँ पे एसबीआई का सपोर्ट मतलब डायरेक्टली uh, ऐसा नहीं बोलेंगे, बट जो uh, शायद पीएसयूज वगैरह के अकाउंट्स वगैरह ओपन करके वहाँ पे uh, थोड़ा सा सपोर्ट बैंक को दिया गया है, which was required also because there are a lot of account holders जिनका पैसा बैंक में फंसा हुआ है। तो इसके लिए डेफिनेटली एक इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट तो होना ही चाहिए। I think that is the biggest achievement of this new management board, that's what I feel. अब यहाँ अगर एडवांसेस का सेगमेंट वाइज हम uh, देखेंगे तो कैसे ओवरऑल uh, ये सेगमेंट ग्रो हो रहा है या फिर उसको कम किया जा रहा है, किस uh, कहाँ पे फोकस है, तो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। कॉर्पोरेट्स पे जो है वो डिपेंडेंस कम करने की कोशिश हो रही है। सितंबर 2020 में 93,000 करोड़ रुपीस था, अभी 88,000 crore rupees. Then medium enterprises from 14 to 13,000 crore rupees. Small and micro I think वो थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है from 19,500 to 20,500। And biggest requirement was retail loans, तो यहाँ पे from thirteen nine thousand five fifty crore rupees to forty seven thousand four one hundred and fifteen crore rupees यहाँ तक ये बढ़ाया गया है। I think you know that कि everybody is trying for this particular segment, retail loans. I think ये सबसे सेफेस्ट लोन यहाँ पे बैंक को नजर आ रहे हैं and that's what the things यहाँ पे वर्कआउट हो रही है। बाकी द बेस्ट पार्ट अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे न्यू अकाउंट ओपनिंग में काफी बढ़िया तरीके से अकाउंट्स ओपन किए जा रहे हैं। फॉर uh, मतलब ये जो बिजनेस साइड जो अलग-अलग की गई है कि भाई MD and CEO will only look at the account openings and new accounts coming, so liability franchise strong करनी है, सो वो नंबर यहाँ पे सीधा-सीधा हमें नजर आता है 4.02 lakh I think retail FD accounts open किए गए इन दिस, uh, मतलब टोटल अगर हम बात करते हैं तो, and CASA accounts are also growing really very well. तो वो जो लायबिलिटी फ्रेंचाइज डेवलप करनी थी बैंक को, I think they are doing it really really well. So number of मतलब strong traction in new account openings अगर आप देखोगे, सो दिसंबर में 85,000 न्यू अकाउंट्स, नवंबर में 70,000, अक्टूबर में 70,000, and pre Covid they were opening hardly 40,000 accounts. तो इट शोज कि ये जो पूरा बाइफर्केशन किया गया है कि भाई रिस्क वाला लोन वाला अलग होगा एंड लायबिलिटी फ्रेंचाइज वाला अलग होगा। I think this particular model is really really working well for this bank. So the focus is completely fine on new account openings और उसके हिसाब से लायबिलिटी फ्रेंचाइज uh, बहुत स्ट्रांग की जा रही है बैंक की। नाउ ratios, की Ratios की अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, So net interest margin, it is improving very well from 1.4% to 1.9% to 3% to 3.1% to 3.4%. I think this particular number is looking well. CASA ratio, though it is decreasing, I think bank will, but जिस तरीके से वो अकाउंट वगैरह ओपन कर रहे हैं तो होपफुली होपफुली ये चीज आने वाले समय में अच्छी होनी चाहिए। The growth in term deposit is much higher, that's why CASA ratio हमें कम लग रहा है। अदरवाइज कासा के भी डिपॉजिट्स तो यहाँ पे बैंक की तरफ से ग्रो करने की कोशिश बहुत ज्यादा हो रही है। Cost to income ratio, I think this is good, forty three percent पे आ चुका है। दिसंबर के नंबर्स ना देखे तो ये अच्छा है, मतलब कॉस्ट ज्यादा था इनकम से कॉस्ट टू इनकम रेशियो में 94%, then 54%, then 49% and now 43%. So I think this particular thing is looking really really well. There should not be any problem with these numbers. तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट जो है कंपनी की काफी अच्छी हो रही है। CASA deposit, I think they need to work hard on that, और may be current effort term deposit लाने में बहुत ज्यादा या फिर वो थोड़ा सा इजी है, उसके चक्कर में पैसा भी आ रहा है। सो लेट्स सी कि कैसे ये Ratios भी चेंज होते हैं। नाउ की Ratios में अब हम बात करेंगे कि क्यों पैसा रेज करना पड़ा बैंक को। जो स्लिपेजेस थे सितंबर 2019 में 5,950 करोड़ रुपए के स्लिपेजेस थे बैंक में, और दिसंबर में हो गई है 24,587 करोड़ रुपीस। अब ये जो स्लिपेज रेशियो है वो 12% था, सो 3% से ये 12% पे आ गया। प्रोविजन कवरेज रेशियो 72.7% दिसंबर 2019 में था, और इस वजह से जितनी ज्यादा प्रोविजनिंग हुई यहाँ पे जो स्लिपेजेस हुए उसके चक्कर में जो सीटी रेशियो, सीटी वन मतलब uh, जो uh, इसका कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है, लॉन्ग टर्म कैपिटल जो होता है, वो रेशियो 0.6% पे आ गया फ्रॉम 8.7%। एंड यही वो रीजन था इसकी वजह से जो मतलब क्यों दिया जाता है एडिक्वेसी क्यों की जाती है, कैपिटल एडिक्वेसी क्यों की जाती है, because ये जो स्लिपेजेस होते हैं, जो प्रोविजनिंग करनी पड़ती है लोन्स के एनपीएस पे, तो वो प्रोविजनिंग करनी, करने की वजह से इनका जो लॉन्ग टर्म कैपिटल जो था बैंक के पास वो ऑलमोस्ट नील हो गया। And overall capital adequacy ratio was 4.2%, और इसीलिए आरबीआई को आना पड़ा। एंड आरबीआई ने ये सारे बैंक्स को भी लाया। यहाँ पे रेस्क्यू प्लान आया, 10,000 करोड़ रुपए का इन्फ्यूजन हुआ overall from the eight banks, and that's how they have raised their uh, capital adequacy ratio to 8.5%, then 8.6%. फिर उन्होंने एफपीओ लाया 14,000 करोड़ रुपए लाके उनका जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो था वो 19.9% तक वो लेके गए। And now this particular ratio as of December 2020 is at 19.6%, though the risk still persist, अभी भी प्रॉब्लम uh, बैंक में है, मतलब ये सॉल्व नहीं हुआ है। सीटी वन रेशियो जो है कैपिटल एडिक्वेसी वाला वो अभी भी 13.1% है, और यहाँ से अगर कुछ और ज्यादा स्लिपेजेस होते हैं तो डेफिनेटली और ज्यादा कैपिटल बैंक को लग सकता है। सो यहाँ पे uh, क्यों लगेगा ये आपको सीधा सीधा समझ में आ जाएगा। ग्रॉस एनपीएस जो है बैंक के वो है 15.3 परसेंट जो डिक्लेयर्ड है। अगर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं देखा जाता तो फिर 20 परसेंट तक ग्रॉस एनपीए नंबर्स हो सकते हैं proforma NPAs and this is worrisome for the bank. और इसी की वजह से और ज्यादा वहाँ पे प्रोविजनिंग करना पड़ सकता है, और अगर प्रोविजनिंग वहाँ पे करना है तो पैसा लगेगा, और पैसा अगर वहाँ पे लगेगा तो फिर कैपिटल रेज करना पड़ेगा। सो अब वो कैसे कैपिटल रेज करेंगे, that is one thing we need to be looking at. So gross NPAs 20% is a very high number. Net NPS 4.04% है, बट आई थिंक ये भी बढ़ेंगे। And provision coverage ratio is at 76.7%। तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि इतना बड़ा बुक है जिसमें और 4-5% के ग्रॉस एनपीएस हो सकते हैं, उसको कवर करने के लिए आपको और ज्यादा प्रोविजनिंग लगेगी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से। अगर वहाँ पे पैसा अवेलेबल नहीं होगा तो then you will have to use your capital, जो एडिक्वेसी रेशियो किस लिए मेंटेन किया गया है। सो टेक्निकली पैसा रेज करने के अलावा बैंक के पास कोई अदर ऑप्शन नजर नहीं आ रहा है। कॉर्पोरेट ग्रॉस एनपीएस 25.8% ये नंबर है, तो आप समझ सकते हो कि क्यों ये बैंक में पेन है। सो होलसेल लोन से, ये बड़े लोन से, तो यहाँ पे नंबर भले ही कम होगा बट uh, जो अमाउंट होगी उन लोन्स में वो बहुत ज्यादा हो सकती है। So that is the biggest problem of this particular bank. So मैं आशा करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा इंफॉर्मेटिव लगा होगा। This was not a buying और selling signal for Yes Bank, but what is the current situation of Yes Bank, and let's all see how they manage it. But capital requirement is the need of the hour for Yes Bank for now. So मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए। एंड अगर अभी तक आपने हमारे मॉडल पोर्टफोलियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो थैंक यू, ये प्रोमो कोड यूज करके you can get flat 33% discount on our model portfolios. मैं आशा करूँगा कि आप जरूर हमारे मॉडल पोर्टफोलियोज को सब्सक्राइब करेंगे। तो ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।